नमस्कार, स्वागत है आपका Know Your MP में मेरे यानी धीरज सिंह के साथ। हमारी इस कार्यक्रम के द्वारा ये कोशिश रहती है कि आपको रूबरू कराएँ आपके द्वारा संसद में भेजे गए नेताओं से। हमारे आज के मेहमान का लोकसभा में ये पहला कार्यकाल है। एक हृदय रोग विशेषज्ञ हैं और लंबे समय से समाज कार्यकर्ता रह चुके हैं। आइए मिलते हैं Patiala पंजाब से हमारे सांसद श्री धर्मवीर गांधी से। डॉक्टर गांधी, आप एक लंबे समय से डॉक्टर रह चुके हैं Patiala क्षेत्र में, लोग काफ़ी आपको पहचानते हैं और फिर आपने दो साल पहले आम आदमी पार्टी ज्वाइन की और ये फैसला किया कि चुनाव में उतरेंगे। कहाँ से शुरू होता है ये सफ़र, आपकी पॉलिटिकल जर्नी जो जिसको हम कहते हैं, वो कहाँ से शुरू होती है?
देखो कि आज के समाज में या इतिहास में कभी भी कोई भी व्यक्ति राजनीति से कभी छूता नहीं रहा। जो लोग ये कहते हैं कि मुझे राजनीति को लेना देना नहीं है, असल में वो भी अचेत रूप में किसी न किसी राजनीति का पक्ष पूर रहे होते हैं, पक्षधर रह रहे होते हैं उसके।
जी जी।
तो इसलिए मैं तो बिल्कुल ही छूता नहीं रहा। बचपन से लेकर मेरा, क्योंकि मेरी पृष्ठभूमि गाँव से है, मेरे पिताजी एक प्राइमरी स्कूल अध्यापक थे, एक मॉडेस्ट फैमिली का बैकग्राउंड थी।
हम्म
तो जो गाँव की दिक्कतें थीं, जो आम लोगों की दिक्कतें थीं, जो आम लोगों का जीवन था, और ख़ास तौर पे ख़ास तौर पर जो पछड़े लोग थे, जो दलित थे, और जो औरतों की जो हालत थी गाँव में, और जो किसानों की, गरीब किसानों की हालत थी, उनसे मैं कभी अनभिज्ञ नहीं रहा।
जी।
मैं हमेशा वो संवेदनशीलता मेरे साथ चलती रही। मेडिकल कॉलेज में जाने तक मैं काफ़ी वाकिफ़ था। मेरे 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 लिए कोई घर में भी माहौल राजनीतिक था। पिताजी अध्यापक होने के नाते 1924 में वो टीचर बने थे, तो घर में अखबार आती थी, तो घर में एक सियासत का माहौल था, राजनीति का माहौल था।
जी।
तो मेडिकल कॉलेज जाने के बाद देश में उस उस वक्त 1971 में काफ़ी करवट देश ले रहा था।
हम्म
मिसाल के तौर पर काफ़ी असंतुष्टता थी देश भर में, तो ऑल इंडिया रेलवे स्ट्राइक हो रही थी, तो दुनिया दुनिया के पैमाने पे वियतनाम सुलग रहा था, कंबोडिया सुलग रहा था, तो भारत के पैमाने पे देश के अलग अलग हिस्सों में कृषि आंदोलन, किसानों का आंदोलन था, विद्यार्थियों का आंदोलन था।
हम्म जी। हम्म
पंजाब में बहुत ज़बरदस्त विद्यार्थी आंदोलन था, पंजाब स्टूडेंट यूनियन की अगुवाई में। तो मैं भी उससे, क्योंकि मेरी गाँव पृष्ठभूमि गाँव से गाँव से थी, मैं एक साधारण परिवार में पैदा हुआ था, तो देश में बेहतरी के लिए, समाज में बेहतरी के लिए, और ख़ास तौर ख़ास पर ख़ास तौर पे जो जो लोग विकास के पायदान के सबसे नीचे सीढ़ी पे थे, उनके उत्थान के लिए, उनकी प्रगति के लिए, उनकी ज़िंदगी में उनका जो स्थान बनता है वो दिलाने के लिए जो जो विद्यार्थी आंदोलन था, वो अकेला विद्यार्थी आंदोलन नहीं था, वो समूचे समाज को बदलने का आंदोलन भी था, तो मैं उसका हिस्सा बन गया।
हम्म जी जी। हम्म जी। हम्म हम्म उसी समय आप अरेस्ट भी हुए, जेल भी गए इमरजेंसी के दौरान।
हाँ, इमरजेंसी के दौरान मैं पहले दिन पहले ही दिन इमरजेंसी के मैं मुझे अरेस्ट कर लिया गया और मेरे को दो महीने में जेल में रहा तो बाद में मेरे हाई कोर्ट के दखल के बाद मुझे कुछ मेरे को छोड़ दिया गया।
हम्म। इस समय आप मेडिकल की पढ़ाई कर रहे थे?
मैं फाइनल ईयर में था जी। हाँ जी उसके बाद मैंने पढ़ाई अपनी पूरी की तो फिर मैं लोकतांत्रिक अधिकार संघ बनाया पंजाब में, उसका मैं जनरल सेक्रेटरी रहा, क्योंकि एमरजेंसी एमरजेंसी जैसा दोबारा कभी कोई देश में कोई ऐसा कदम ना उठाए सरकार, उसके बारे में बुद्धिजीवी वर्ग को सतर्क करना, उसको संगठित करना और जो लोकतांत्रिक अधिकार है लोगों के, उन, उनकी रक्षा, उन रक्षा करना और जो जो जन जन आंदोलन है, जो उन पे जो लोकतांत्रिक अधिकारों पे हमला होता है तो उसके खिलाफ बुद्धिजीवी वर्ग को संगठित करना, हरकत में लाना, ये हमारे उसका जो उसको जो लोकतांत्रिक अधिकार संघ का ये मुख्य कार्य था।
जी जी। हम्म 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 जी। हम्म हम्म जी। डॉक्टर गांधी, आपने बताया कि राजनीति से कोई अछूता नहीं रहता। हर ये बिल्कुल सही बात है, हमारे जीवन की हर एक जो पार्ट है वो कहीं ना कहीं राजनीति से जुड़ा है, जो डिसीजन लिए जाते हैं राजनीतिक उनसे जुड़ा हुआ है। लेकिन इतना समय बीत गया आपके विद्यार्थी जीवन से, और फिर 2011-10 के आसपास जब पार्टी बनी, ये आंदोलन सिविल सोसाइटी मूवमेंट शुरू हुआ और आपका गठन हुआ, तब आपने राजनीति पार्टी ज्वाइन की फाइनली। क्या वजह थी कि और कोई पार्टी में आपको रुचि नहीं हुई?
नहीं, मैंने कोई पार्टी ज्वाइन नहीं की, परंतु मैं कभी भी जो सामाजिक आंदोलन थे, चाहे वो किसानों का आंदोलन था, चाहे वो दलित वर्ग का आंदोलन था, चाहे वो मजदूरों का आंदोलन था, चाहे वो समाज के दूसरे किसी संघर्षशील जो तबका था उसका आंदोलन था, मैं उसमें हमेशा शामिल रहा हूँ।
हम्म हम्म
मिसाल के तौर पे उन्नीस सौ बयासी फरवरी से लेकर उन्नीस सौ चौरासी अक्टूबर तक मैंने दो साल अपनी नौकरी से लंबी छुट्टी लेकर बिना तनख्वाह के मैंने लुधियाना में जो प्रवासी मजदूर थे, यूपी, बिहार, उड़ीसा से, जो उनके बीच, बीच में अपने गुजारे, वहाँ उनके बीच काम किया, उनको संगठित किया, उनको उनके हकों के बारे में चेतन किया और उनकी ऑर्गेनाइजेशन जो उनकी संगठन बनाया और वहाँ एक पर्चा निकाला हिंदी का, ताकि वो लोग आप वो मज़दूर वर्ग है जो दूसरे प्रदेशों से आया था, उनके लिए पंजाब एक दूसरा प्रदेश था, तो वहाँ उनके साथ घुल मिल के उनके साथ रहना, वहीं उनके साथ काम करना।
हम्म हम्म जी। हम्म हम्म
तो मैंने ढाई साल मज़दूरों में काम किया।
हम्म
किसी दलित लड़की का रेप हुआ तो हमने खूब उस, उस, उस आंदोलन में मैंने हज़ारों लोगों को साथ लेकर उसको इंसाफ दिलाने के लिए मैंने सब, अब नौकरी के दौरान भी मैं राज जो सामाजिक क्षेत्र था उसमें सरगर्म रहा।
हम्म जी। हम्म
सो कभी ये हुआ ही नहीं कि मैं राजनीति से या सामाजिक आंदोलन से अलग रहा हूँ।
हम्म
हुआ ये कि पिछले दो चार साल में मैं आपको बता दूं, India is not the same as it was three years back.
हम्म
अन्ना अन्ना आंदोलन हुआ, लोग कहते कि अन्ना जी कुछ कर नहीं पाए, but he he did his job and that's all, शुरुआत किया।
शुरुआत की उन्होंने। हम्म हम्म
फिर निर्भया आंदोलन हुआ, कामयाब हुआ नहीं हुआ वो अलग बात है, but it did it it did its job. और उसके बाद सबसे बड़ी जो रा, राजनीतिक दृष्टिपटल पर जो घटना घटी वो थी आम आदमी पार्टी का गठन होना। इसने देश की फ़िज़ा में एक नई स्फूर्ति आई, लोगों में एक नई लोगों की आशा बंधी। और जिस विशाल पैमाने पे इन तीनों घटनाओं के बाद, ख़ास तौर ख़ास तौर पे आम आदमी पार्टी गठन के बाद, जिस विशाल पैमाने पे देश में राजनीति की चर्चा हुई, ज़िंदगी की चर्चा हुई, ज़िंदगी की बेहतरी की चर्चा हुई, बसों से लेकर गाड़ियों तक, रिक्शा से लेकर हवाई जहाज़ तक, मध्य वर्ग से लेकर गरीब वर्ग तक, देश का कोई भी हिस्सा नहीं बचा जिस जिसमें ये नई चेतना या समाज को बदलने की टर्निंग टर्निंग पॉइंट था।
हम्म हम्म एक तरह से टर्निंग पॉइंट था देश के इतिहास में।
तो मैंने सोचा कि जिस सिस्टम के ख़िलाफ़ और जिस अच्छे समाज के लिए हम लोग, मैं और मेरे जैसे और लोग सारी उम्र हम लोग संघर्ष करते रहे, इसके खिलाफ सोचते रहे, सुन इसके बदलने के लिए किसी न किसी रूप में लड़ते रहे, तो क्यों ना अपनी जो भावनाएँ हैं उसको अब जो एक पार्टी मिली है जिस जिससे जिससे आशा मिलती है कि आने वाले समय में शायद कुछ हिंदुस्तान की राजनीति में एक स्वच्छ राजनीति, एक ईमानदार राजनीति की शुरुआत हो और देश के लोगों को उनको अधिकार हैं वो मिल पाएँ और हम एक अच्छे राष्ट्र के तौर पे विकसित कर सकें और हमारी गिनती एक अच्छे राष्ट्र के रूप में हो सके।
हम्म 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 जी जी। आपने बात की अन्ना हज़ारे की कि उन्होंने शुरुआत की थी, लेकिन जब ये पार्टी का गठन हुआ तो वो भी उससे सहमत नहीं थे कि राजनीति में, चुनावी राजनीति में ख़ासतौर से उतरना आ, के पक्ष में वो थे नहीं। कई लोगों का भी मानना था कि जब तक आप एक प्रेशर ग्रुप हैं, सिविल सोसाइटी मूवमेंट हैं, तब आपकी बात लोग सुनेंगे, लेकिन जब आप राजनीति में उतर जाएंगे तब शायद मुश्किल होगा आपको ऊपर आना, उभर के आना। आ, क्या मानते हैं उन लोगों को आपने गलत साबित किया?
नहीं, वो वो ये बात यह है कि if you ask me, politics is the most sacred domain of social human social activity, most sacred domain.
sacred, okay.
So इस जिन हमारी ज़िंदगी पॉलिटिक्स तय करती है, इस देश की विद्या, सेहत, सामाजिक जीवन, सामाजिक मूल्य, इसकी प्रगति ने किस रास्ते पे जाना है, इसकी ज़िंदगी कैसे किस कैसे चलेगी, ये सब राजनीति तय करती है।
जी। हम्म
और जब तक आप लोग राजनीति में सक्रिय रूप से हिस्सा नहीं लेंगे और इसका हिस्सा नहीं बनेंगे, तब तक महज आंदोलनों के सिर पर आप कोई बड़ी तब्दीली नहीं कर सकते। छोटे मोटे सुधार कर सकते हैं, तो कुछ रिफॉर्मिस्ट बातें हो सकती हैं।
हम्म
जो आमूल चूल परिवर्तन है वो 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 सरगर्म राजनीति के बगैर, इसमें हिस्सा लिए बगैर और इसका एक हिस्सा बने बगैर वो सं, वो संभव नहीं है। वो सच्चाई पहले भी थी, आज भी है और हमेशा रहेगी।
हम्म लेकिन जब एक नई पार्टी के रूप में आप उतरे तो आ, कई लोगों को के प्रश्न चिन्ह आप पर खड़े हुए कि कैसे करेंगे, कैसे बदलाव लाएंगे, बाहर संसद या पार्टी राजनीतिक क्षेत्र के बाहर रहकर बोलना आसान है, वोट लाना, वोटों की गिनती में शामिल होना, नंबर्स नंबर गेम में आना काफ़ी मुश्किल है। कहाँ से आया ये कॉन्फिडेंस?
वो देश के ना जो 95 से लेकर 98 परसेंट तक लोग हैं ना, वो लोग अच्छे लोग हैं, शरीफ लोग हैं, ईमानदार लोग हैं, ईमानदार ज़िंदगी जीना चाहते हैं, ईमानदार देश चाहते हैं, ईमानदार राजनीति चाहते हैं।
जी। हम्म।
अगर अगर आपकी ये धारणा है तो आपको ये विश्वास बनता है कि लोग अंत में वो ईमानदार राजनीति राजनीतिक चयन करें, बशर्ते उनके सामने ईमानदार राजनीति का कोई चेहरा उनको दिखे।
हम्म।
मैंने कभी आज तक म्यूनसिपल इलेक्शन नहीं लड़ा था, विधानसभा नहीं लड़ी लड़ी थी, सीधा मैं एमपी की सीट लड़ा हूँ।
हम्म।
और वो भी एक मेरे जो विरोधी पार्टियाँ थी, कांग्रेस पार्टी से महारानी परनीत कौर थी, बहुत उनका भी बहुत अच्छा इमेज था और उनकी स्वच्छ छवि थी।
हम्म। जी जी। दो बार रह चुकी थी वो सांसद, तीन बार।
दो बार, तीन बार तीन बार संसद रह रह चुकी थी, विदेश राज्य मंत्री थी, तो उनके पतिदेव जी वो पंजाब के चीफ मिनिस्टर थे।
हम्म। जी।
तो उसके और अकाली दल का तो पंजाब में राज्य चल रहा है, उनका उनकी सत्ता उनके हाथ में है।
हम्म।
तो ऐसे हालत में तो एक सोशल वर्कर को, एक जो मेरा इमेज था लोगों में कि एक समाज सेवी है डॉक्टर, पिछले तीस चालीस साल से अपने प्रोफेशन की जो शुद्धता है उसको बचाए रखे हुए है और लोगों की सेवा में लगा है बिना किसी लालच के।
हम्म हम्म। जी जी। जी।
तो मैं, मेरे को, मैंने सोचा नहीं था कि मैं मैंने मैं इलेक्शन लड़ूंगा, क्योंकि मैंने उस मकसद से थोड़ी काम कर रहा था, मैं तो अपने
जी जी। हालांकि एक लंबा समय हुआ नहीं है पार्टी को नेशनल मेन स्ट्रीम में आए हुए।
यस
जब आप पीछे देखते हैं इन दो सालों को, आ, कैसे देखते हैं, क्या वजह रही आपकी कामयाबी की, सबसे बड़ी वजह किसको मानते हैं, पार्टी की और आपकी?
मेरी अपनी देखो, पार्टी की कामयाबी तो ये है कि स्वच्छ राजनीति, लोग देश में भ्रष्ट राजनीति से तंग हैं, परिवारवाद से तंग हैं, जो देश में जो देश की जो आर्थिक हालत है, जो देश के पछड़ापन है इक्कीसवीं सदी में 2014 में, वो लोगों को जो जब वो मुकाबला करते हैं पश्चिमी देशों से या दूसरे देशों से, तो उनको लगता है कि हमारे देश में भी बहुत कुछ अच्छा हो सकता है, बशर्ते हमारी राजनीति स्वच्छ हो, अच्छी हो और अच्छे लोग राजनीति में आएँ।
हम्म।
तो एक तो ये कारण, सबसे बड़ा कारण तो यही रहा।
हम्म।
और यही कारण है कि ज्यों ही आम आदमी पार्टी ने राजनीति के दृश्य पटल पर पाँव रखा, जब सामने आई, तो लोगों ने यहाँ तो चलो दिल्ली तो था ही, देश भर में इसने लोगों का ध्यान खींचा, देश भर में।
हम्म। हम्म।
तो वोट शेयर भी जो भी मिला है।
और व्यक्तिगत रूप आपसे?
व्यक्तिगत तो ये था कि बहुत लोगों को ये लग नहीं रहा था कि कोई डॉक्टर, कोई एक आम डॉक्टर, एक एक उसकी जो सोशल इनपुट है, जो उसका समाज में उसकी जो इनपुट है, उसकी कितनी वैल्यू हो सकती है।
हम्म। हम्म।
तो मैं तो अब कहता हूँ कि लोगों ने मेरा इलेक्शन लोगों ने लड़ा, मेरे गांव मरीज़ थे मेरे, वो बहुत सिंपल लोग थे, शहर में लोग थे, बहुत सिंपल लोग थे, वो उन वो मेरे में एक ईमानदारी का इमेज देखते थे तो उन्होंने मेरा इलेक्शन लड़ा।
जी।
तो जब मैंने ज़्यादा पैसा भी खर्च नहीं हुआ तो बड़े आराम से मैं मतलब इलेक्शन में हमने जितना करना चाहिए था, हमने कोई शराब नहीं बांटी, कोई नशे नहीं बांटे, कोई पैसा नहीं बांटा, बिल्कुल साफ राजनीति की, साफ बातें की और लोगों ने मेरे को पौने चार लाख वोट थे।
हम्म हम्म एक छोटा सा ब्रेक लेंगे इस समय हम। जी, वक्त आ गया एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के उस पार हम अपने सवालों का सिलसिला जारी रखेंगे, आप बने रहिए हमारे साथ। ब्रेक के बाद एक बार फिर स्वागत है। हम बात कर रहे हैं डॉक्टर धर्मवीर गांधी, Patiala पंजाब से हमारे सांसद। डॉक्टर गांधी, अभी आपने पंजाब की बात की, चार एमपी चुनकर आए हैं और आ, और कोई प्रदेश से आपका खाता नहीं खुल पाया, लेकिन पंजाब अकेले से चार एमपीज आम आदमी पार्टी के चुन के आए हैं। क्या खास वजह है कि पंजाब ने इतना विश्वास आपकी पार्टी में रखा?
देखो, अचंभा तो सभी को लगता है कि पंजाब ही क्यों, तो मेरा ये कहना है कि पंजाब के लोग हैं वो काफ़ी वो नई, चाहे वो टेक्नोलॉजी हो चाहे कोई विचारधारा हो, वो बहुत जल्दी उसको पकड़ते हैं।
हम्म हम्म
ग्रीन रेवोल्यूशन देखिए आप, पंजाब ने शुरुआत की, तो आप गदर मूवमेंट देखिए, वो विदेश में गए थे, वहाँ से जहाज़ लिया, जहाज़ में भर के आए, कलकत्ता गोली खा के वो गोलियाँ लगी, एंटरप्राइज थे।
हम्म हम्म एंटरप्राइजिंग लोग हैं।
और सारा विदेश में देखिए आप, चाहे कनाडा हो, इंग्लैंड हो, अमेरिका हो, न्यूजीलैंड हो, ऑस्ट्रेलिया हो, सब पंजाबियों से भरे पड़े हैं।
हाँ। हम्म
विश्व का कोई कोना ही नहीं है जहाँ पंजाबी ना हो।
जी।
और इसके अलावा आप नक्सल मूवमेंट देखिए, आप आप हैरान हो गए, पंजाब में कोई टेरन नहीं है, कोई कोई पहाड़ी एरिया नहीं है, क्षेत्र नहीं जहाँ पे युद्ध शुरू किया जा, जा सकता था, परंतु बंगाल से सीधी हिंदी हार्टलैंड को फ्लाई करके सीधी पंजाब में उतर आई Naxal movement.
हम्म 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 Hmm
So Punjabis take to new ideas and very quickly adventure करते हैं पंजाबी।
hmm हम्म
और खालिस्तानी मूवमेंट देखिए आप, कोई इससे सहमत हो नहीं हो, बहुत लोग इससे सहमत नहीं हैं, बहुत इस जैसे बहुत खून खराबा भी हुआ, बहुत नुकसान भी हुआ, परंतु लोग आए, उठे, जान दी और गए।
हम्म हम्म
सो ये पंजाब में ये कुछ विशेषता है पंजाबियों में कि ये एडवेंचरिस्ट हैं, नई बातों को पकड़ते हैं और उसको लेके आगे बढ़ते हैं।
हम्म हम्म
जो उसी का नतीजा है कि पंजाब ने आम आदमी पार्टी में विश्वास जताया, इसमें एक नई आशा की किरण देखी और देश को एक दिखाया भी कि भाई अगर लोग चाहें तो वो पार्टी की बात नहीं, अच्छी राजनीति के लिए वोट दिए जा सकते हैं, चाहे देश में कितनी भी दूसरी कोई वेव किसी के नाम से जुड़कर, मोदी साहब के नाम से जुड़कर वेव रही हो, पंजाब में ऐसी कोई वेव नहीं थी।
हम्म हम्म
पंजाब में आम आदमी पार्टी की वेव थी। हमने चार सीटें जीती हैं और उसके अलावा हमने vote share twenty four point six percent vote share हासिल किया है, जबकि अकाली दल जो कि ट्रेडिशनल पार्टी है पंजाब की, धर्म धर्म पे आधारित पार्टी है, रीजनल पार्टी है, जिसके पिछले ती, तीस साल से अक्सर ही सत्ता में रहे हैं, उनका वोट शेयर ट्वेंटी सिक्स परसेंट है।
हम्म हम्म हम्म
सो उस अकाली दल के बराबर चले जाना वोट शेयर के हिसाब से वो सीटों से भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
हम्म। हम्म। एक बड़ी जो भूमिका निभाई है आपकी पार्टी के उभर के आने में वो है टेक्नोलॉजी की, मीडिया की, क्योंकि इस ऐसे समय पे पार्टी लॉन्च हुई जब टीवी है, सोशल मीडिया है, हर प्रकार के चैनल्स हैं जिन जिनके द्वारा आपका प्रचार प्रसार हो सकता है। आ, कितना श्रेय देते हैं इसको आप?
मैं काफ़ी बहुत श्रेय देता हूँ, बहुत श्रेय देता हूँ, क्योंकि इसके बिना संभव ही नहीं था।
हम्म।
चाहे वो अन्ना के मूवमेंट के दौरान हो, चाहे निर्भया मूवमेंट के दौरान हो, चाहे आम आदमी पार्टी के जब उत्थान हुआ, गठन हुआ और इसका उदय हुआ उसके दौरान हो, जो टीवी चैनल्स ने और जो प्रिंट मीडिया ने, दोनों ने जो भूमिका निभाई है और जो सकारार, मैं उसको सकारात्मक भूमिका कहूँगा जो निभाई है, उसका कोई सानी नहीं है।
हम्म। हम्म।
और, और आम आदमी पार्टी की सफलता में इसके अपने असूलों के साथ, इसके अपनी जो नया देश की राजनीति में जो नया उदय हुआ, जो स्वच्छ राजनीति की बात की है, उसके साथ भूम जो मीडिया की भूमिका है, खास को खास तौर दोनों मीडिया की, इलेक्ट्रॉनिक की ज़्यादा और प्रिंट की भी साथ में, उसकी भूमिका के कारण ही हमारी ये पार्टी को
हम्म। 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 लेकिन कहीं ना कहीं मीडिया को आपकी पार्टी से उम्मीदें ज़्यादा ज़्यादा थीं, इसलिए उनका अभी मोह भंग है, उन्हें लगता है कि आप उनकी उम्मीदों पे ज़्यादा खरे नहीं उतरे। अब कैसा रिलेशनशिप है मीडिया और आम आदमी पार्टी का?
तो पीछे कुछ समय ख़राब हो गया था काफ़ी, अब बहुत सुधर रहा है।
हम्म।
अब हमारे लोग सभी मीडिया चैनल पे जाते हैं, अब इलेक्शन सिर पे हैं, तो मीडिया का भी अगर बात मीडिया के लिए, अगर आपके आपको आपके पास कुछ कहने के लिए है, कुछ दिखाने के लिए है, कोई आइडिया है और आपके साथ लोग हैं, तो मीडिया को भी खबर चाहिए, उनको भी टीआरपी चाहिए, उनको भी व्यूअरशिप चाहिए, तो उन दोनों की मजबूरी, मीडिया की मजबूरी बनेगी।
हम्म। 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 हम्म।
ये ऐसी बात नहीं है।
हम्म।
जो एंटागनिस्टिक मीडिया भी जो कुछ हाउसेस रहे हैं रहे हैं या अभी भी चल रहे हैं, अगर हम, हम हमारे में दम होगा, हमारी राजनीति में दम होगा, आइडियाज़ होंगे, दे, दे, देश देश के जो विश्व का नक्शा हम अच्छा पेश करेंगे, और तो उनको मीडिया को ऐसे नहीं कि मीडिया हमसे कोई।
आइडियाज़ हैं आपके पास। हम्म। आपने टर्निंग पॉइंट की बात की राज देश की इतिहास में, देश की राजनीति में 2014 का चुनाव ख़ासतौर से एक और टर्निंग पॉइंट रहा है, जब एक आ, कई सालों के बाद एक भारी बहुमत दे के एक पार्टी को भेजा है संसद में। आ, कैसे देखते हैं आप मोदी वेव को और इसका श्रेय आप किसको देते हैं? जो मोदी वेव है, भले ही पंजाब में ना हो पर बाकी क्षेत्रों में रही है।
देखो, मोदी वेव का श्रेय कांग्रेस को ही जाता है, कांग्रेस को जाता है, क्योंकि जिस तरह से कांग्रेस ने मिसमैनेज किया है कि यूपीए वन और यूपीए, खासतौर पर यूपीए टू में, और जो भ्रष्टाचार है, जो, जो उसकी जो गंभीरता है वो इन प्रोपोर्शन ऑफ जीडीपी कि जीडीपी का इतने प्रतिशत टू जी में गया, जीडीपी का इतने प्रतिशत कोल कोल स्कैम में गया, जीडीपी इतने इतने प्रतिशत कॉमनवेल्थ में गया।
<laughs> ओके। हम्म। हम्म
तो जिस पैमाने भ्रष्टाचार हुआ और जो देश में जो बाकी प्रदेशों में भी राज्य सरकारों के स्तर पे भी जो भ्रष्टाचार हुआ और जो परिवारवाद है, हालाँकि कोई पार्टी उससे मुक्त नहीं है, हमारी पार्टी ये दम भरती है और हम हम
जी। हम्म हम्म। लेकिन कैसे इंश्योर करेगी आपकी पार्टी के आने वाले दिनों में परिवारवाद या वंशवाद उसमें भी क्रीपन ना हो जाए?
देखो लगता नहीं है, लगता नहीं है।
हम्म
बाकी तो आप समय बताता है, पर हमारी पार्टी में परिवारवाद के नाम की कोई चीज़ नहीं रहेगी।
हम्म
हमने कहा कि कोई किसी परिवार से दूसरे आदमी को टिकट ही नहीं मिलेगी।
हम्म
अगर मैं खड़ा हूँ, अगली बार खड़ा हूँ मान लो मैं, तो मेरी वाइफ चाहे को मेरी वाइफ को मिल जाए, ऐसा मेरे बेटे को मिल जाए, ये संभव ही नहीं है।
हम्म। लेकिन कई बार जनता की अपेक्षा रहती है कि वो परिवार से जुड़े हैं, वो हमारे वो सिस्टम को समझते हैं, इसलिए शायद हमारा काम आसान हो जाए, इसलिए उनको चुन के भेजते हैं।
नहीं, वो जनता नहीं, जनता नहीं चाहती। जनता तो चाहती है कि अच्छे अच्छे लोग आएँ।
हम्म।
जनता परिवार परिवार ये तो परिवार परिवारवाद तो पार्टियाँ चलाती हैं, ये तो ये जनता नहीं बिल्कुल नहीं चाहती।
हम्म
जनता तो अच्छे लोग चाहती है जो उनका काम करवा सके, उनकी ज़िंदगी को बेहतर बना सके, उनको अच्छी दिन, उनको अच्छे दिनों का एहसास करा सके, उनकी भविष्य उनका अच्छा बन सके, उन बच्चों का भविष्य अच्छा बने।
हम्म हम्म
लोग तो ये चाहते हैं। लोग ये नहीं चाहते कि फलां परिवार से ही हो तभी अच्छा होगा।
हम्म। आपके क्षेत्र के बारे में बात करेंगे, Patiala से आप काफ़ी अच्छी तरह से परिचित हैं वहाँ की स्थितियों से। आ, क्या ख़ास करना चाहेंगे अपने क्षेत्र के लिए अपने?
देखो, मेरे क्षेत्र में बहुत सी समस्याएँ हैं जो बदकिस्मती कहिए कि कि महारानी साहबा ने वो जो उनको करना चाहिए था, उन उन उन, उन हालांकि वो मिनिस्टर थी, हमारी बहुत समस्या रह गई हैं वो जो अभी पूरी करने वाली हैं।
हम्म हम्म
एक तो जो Patiala और Patiala के साथ जो मालवा क्षेत्र है, जो उसकी रेल कनेक्टिविटी है वो बहुत पुअर है।
हम्म
बहुत कम ट्रेन्स इन मालवा को जाती हैं। Patiala, राजपुरा से Patiala की तरफ, नाभा की तरफ, धूरी की तरफ, बठिंडा की तरफ दस परसेंट ट्रेन्स हैं। बाकी सभी ट्रेन्स सीधे राजपुरा से जालंधर, अमृतसर, लुधियाना इधर को भाग जाती हैं।
हम्म
कोई अच्छी ट्रेन Patiala की तरफ नहीं है। लाइन सिंगल है बठिंडा तक, हालांकि दस ज़िले पड़ते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि Patiala से लेकर संगरूर, बठिंडा, मानसा, बरनाला, मुक्तसर, फाजिलका, इन ज़िलों का दस ज़िले हैं जिनका अपनी राज, राजधानी से कोई रेल कनेक्शन ही नहीं है।
हम्म हम्म
पंजाब ही देश में ऐसा राज्य है जिसके दस ज़िलों का अपनी राजधानी से कोई रेल कनेक्टिविटी नहीं है। तो मेरी ये प्रायोरिटी रहेगी कि राजपुरा और चंडीगढ़ के बीच सिर्फ तीस किलोमीटर का फासला है, तो अगर वहाँ रेल डाल दी जाए तो पंजाब के दस ज़िले अपनी राजधानी जुड़ जाएंगे।
हम्म जी जी।
उससे क्या होगा, सफ़र सस्ता होगा, पोल्यूशन नहीं होगी, सफ़र एक्सीडेंट कम होंगे और जल्दी सफ़र होगा।
बिल्कुल। हम्म
तो ये चार सुविधाएं लोगों को मिलेंगी, जो इतनी बड़ी राहत होगी उस।
हम्म
और मालवा की आबादी है एक पॉइंट सिक्स सेवन करोड़ और दुआबा और माझा की कंबाइंड है एक point four one point four two crore.
हम्म। हम्म।
वो one point six seven crore के लिए टेन टेन परसेंट ट्रेन हैं और वन पॉइंट फोर टू करोड़ के लिए नाइन्टी परसेंट ट्रेन हैं।
हम्म।
अब स्टैटिस्टिक देख लीजिए। तो ये ये मेरी रेलवे प्रायोरिटी रहेगी ताकि हम, हमारा इलाका, हमारा क्षेत्र Patiala समेत सारा मालवा ये विकास कर सके।
हम्म।
दूसरा हमारे घग्गर नदी है एक, it's a perennial river, वो पिछले पैंसठ साल से तकरीबन हर साल या दूसरे साल इतनी तबाही करती है कि हज़ारों एकड़ फसल तबाह होती है, दर्जनों घर ढह जाते हैं, आदमी बहुत लोगों की जान चली जाती है, पशु मर जाते हैं, हर साल तबाही का कारण बनती है और, और बहुत प्रदूषित नदी है, जहरीला पानी है।
हम्म। हम्म।
तो घग्गर नदी का जो उस पर उसको चेक डैम बना के उसको टेम करना, ये मेरा, ताकि हज़ार सैकड़ों गांवों को मेरे इलाके में लोगों को राहत मिल सके, ये मेरी दूसरी प्रायोरिटी है।
जी। हम्म।
तीसरी जो मेडिकल, हमारा मेडिकल कॉलेज है Patiala वाला, तो गवर्नमेंट मेडिकल जहाँ पढ़ी, जहाँ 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 मैं नौकरी की है, मैं पढ़ा हूँ गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अमृतसर से, तो Patiala मैंने नौकरी की है।
हम्म। जहाँ से आप पढ़े भी हैं। ओके। ओके।
तो जो ये एक श्रेष्ठ संस्था हुआ करती थी हमारे सारे मालवा रीजन की, ना सिर्फ पंजाब बल्कि हरियाणा से भी बहुत बड़ी तीन चार ज़िले को सर्व करती थी, पंजाब के पाँच छः ज़िलों को सर्व करता था हमारा मेडिकल कॉलेज।
हम्म।
उसकी हालत बहुत दयनीय है।
हम्म।
बहुत सरकार, पंजाब सरकार भी कम पैसा देती है और केंद्र से भी कोई विशेष उसको अभी कुछ पैसा मिला है, पर उतना नहीं जितना उसकी ज़रूरत है।
आप हमारे स्टूडियो में आए, हमसे बात की, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you.
तो ये थे Patiala पंजाब से हमारे सांसद डॉक्टर धर्मवीर गांधी। अगले अंक में हम फिर हाजिर होंगे एक और सांसद के साथ। तब तक के लिए मैं धीरज सिंह अपनी पूरी टीम के साथ आपसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद।